हेलो गाइस, कैसे हो? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Facebook account अगर हैक हो जाता है तो recover क्यों नहीं होता है। एक recover कैसे करना है वो एक अलग बात है, लेकिन recover क्यों नहीं होता है उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनूप कुमार, आप देख रहे हैं technical show. So guys, video start करते हैं। सो गाइस, जब हमारा Facebook account हैक हो जाता है तो हम क्या करते हैं, अपने फ्रेंड जो होते हैं उनकी फ्रेंड लिस्ट में जाके देखते हैं कि हमारा account अभी कौन सा है, किस नाम से रखा है, और उस account को ओपन करके हम अबाउट में जाते हैं और ईमेल जो होती है अबाउट में जाने के बाद उसका स्क्रीनशॉट ले लेते हैं। हमें लगता है कि उससे recover हो जाएगा। जी नहीं दोस्तों, आपको स्क्रीनशॉट लेना चाहिए प्रोफाइल पिक्चर का, और उसने जो है account का नेम चेंज किया है तो वो क्या रखा है, और साथ ही आप ईमेल भी रख सकते हो, उसको भी आप यूज़ में ले पाओगे। अगर आप अबाउट में जाके ओनली ईमेल का स्क्रीनशॉट ले लेते हो तो उस वजह से जो है account recover नहीं हो पाएगा, क्योंकि जब आप उस ईमेल से account फाइंड करते हो तो account आ जाता है, लेकिन हमें नहीं पता कि ये account हमारा है या नहीं है, क्योंकि उस ईमेल पे अगर दो तीन चार account और हैं तो हमें नहीं पता कि कौन सा account जो है आया है। तो उस वजह से हमें जो है उसने हमारा जो नेम चेंज किया है तो वो क्या रखा है उससे हमें फाइंड करना चाहिए। प्रोफाइल अगर सेम आती है, नेम अगर सेम आता है तो हम recover कर पाएंगे। अगर ईमेल से फाइंड करेंगे तो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ईमेल पे अगर अदर अकाउंट्स भी हैं, अगर वो हमारे सामने आ रहे हैं जब हम फाइंड कर रहे हैं उस ईमेल से, तो हम recover नहीं कर पाएंगे। जैसा कि कई बार हम अपने मोबाइल नंबर पे दो तीन account बना लेते हैं Facebook account के, और जब हम लॉगिन करते हैं, जब हम जो account लॉगिन करना चाहते हैं वो नहीं होता, दूसरा हो जाता है। तो उसी प्रकार से जब आप उस ईमेल से अगर हम recover करते हैं तो नहीं हो पाता है, क्योंकि हमें पता नहीं है कि उस ईमेल पे और कितने account है। जी हाँ दोस्तों, हैकर है, पता नहीं कितने account चल रहे हैं उस ईमेल पे, और हमें ये भी नहीं पता जब हम फाइंड करते हैं तो हमारे सामने Facebook account जिसका आया है वो है किसका। तो उसी वजह से जो है हम recover नहीं कर पाते हैं। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि आपको फेसबुक का जो नेम चेंज किया है वो क्या रखा है, प्रोफाइल कौन सी है, वो ज़्यादा ज़रूरी है, वो आपको ज़्यादा काम में आने वाली है। और साथ ही आप ईमेल भी रख सकते हैं। नेम से आप फाइंड करो, अगर नेम से नहीं आता है तो भी आप नेम रखो, प्रोफाइल रखो और ईमेल से फाइंड कर लो। अगर फाइंड करने के बाद सेम प्रोफाइल सेम है आपने रख ली, नेम सेम है, और फिर आप जो है उसे recover कर सकते हैं। या फिर आप अपने उसने जो है नेम चेंज किया है वो क्या रखा है उससे आप जो है recover करो तो आप उसे जो है recover कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर ईमेल से हम ट्राई करते हैं तो वो नहीं हो पाता है, क्योंकि account से अलग आ जाता है, हमें लगता है कि ये हमारा ही account है। और हम जब recover रिक्वेस्ट डालते हैं, आगे मोबाइल नंबर हम अपने डालते हैं, password अपने डालते हैं, हमारा account नहीं होता है, डिटेल्स मैच नहीं होती है, तो recover नहीं होगा।
तो ये मैंने वीडियो बनाई थी आज इसीलिए क्योंकि इंस्टाग्राम पे मेरे पास दो तीन अकाउंट आ चुके थे कि Facebook account हैक हो चुका है और recover भी नहीं हो रहा, तो इसी वजह से नहीं हो पाता। तो आपको जो है अगर हैक हो जाता है तो ये सारी डिटेल्स जो मैंने बताई आपको ये ज़रूर ध्यान में रख, इससे अगर आप recover करते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगा, कोई भी हो उसको अपना आईडी password मत दो, कोई भी हो। आ, मेरे पास एक नहीं कई अकाउंट्स आए थे जिन्होंने बोला था कि आप ही recover करके दे दो। उन्होंने अपने फेसबुक की सारी डिटेल मुझे दी, आईडी दी, password दिया, मोबाइल नंबर दिए, ईमेल दी। तो ये मत दिया करो किसी को भी। मैं तो इसका जो है गलत यूज़ नहीं करता, किसी भी चीज़ का मैं गलत यूज़ नहीं करता, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ किसी को भी दो। अगर आपको ये प्रॉब्लम हो जाए, किसी से पूछना कोई बुरी बात नहीं है। अगर मुझे कोई प्रॉब्लम है तो मैं भी पूछ सकता हूँ, आप भी पूछ सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन किसी को अपनी पर्सनल डिटेल जो है शेयर मत करो। और बस यही मैं आपको बताने के लिए आया था। जो recover डिटेल है वो मैंने आपको बताई कि क्या-क्या आपको ज़रूर रखनी होती है। और अगर आपके साथ ये कुछ इस प्रकार से हो जाता है तो आपकी जो पर्सनल डिटेल्स हैं वो शेयर मत करो, किसी से पूछ लो वैसे ही किस प्रकार से होगा, आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कर पाओगे आसानी से। बस अपनी पर्सनल डिटेल जो है वो किसी को शेयर मत करो। सो, अगर आपको video पसंद आई तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।